आज की वीडियो में बालों का झड़ने के कम करके बाल तेज़ी से बढ़ने के लिए एक नेचुरल हेयर ऑयल को बता रही हूँ। साथ में इस हेयर ऑयल को यूज़ करने वजह से बाल लंबे, घने और काले भी बनेगी। बहुत बहुत नेचुरल हेयर ऑयल है फ्रेंड्स ये। इस natural and effective hair oil को प्रिपेयर करने के लिए सिर्फ घर में का तीन चीज़ चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बाल लंबे, घने, मोटे होने के लिए एक नेचुरल kadi patta हेयर ऑयल कैसे प्रिपेयर करना है, प्रिपेयर करने के बाद उसको कैसे करेक्ट यूज़ करना है बताती हूँ। उसके बारे में आप कंप्लीट जानना चाहते हैं तो वीडियो को स्किप मत करिए। आपको इस ऑयल यूज़ करने वजह से गारंटी रिजल्ट मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक देखिए फ्रेंड्स। वीडियो देखने के बाद आपको पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूले। इस करी पत्ता हेयर ऑयल को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए नारियल का तेल। मैं यहाँ एक बाउल नारियल का तेल को माप करके ले ली हूँ। साथ में सबसे इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट kadi patta, इसको मैं अच्छे से वॉश करने के बाद एक क्लॉथ से ड्राई करके लेना चाहिए। ये देखिए, ये भी मैं एक कप ले हूँ। kadi patta हेयर ऑयल प्रिपेयर करके यूज़ करने वजह से हमारा बाल लंबे और घने बनेगी, साथ में काले भी बनेगी। हेयर फॉल भी कंट्रोल होने के लिए इस ऑयल बहुत अच्छा होता है। मैं तो यहाँ एक कप कोकोनट ऑयल के साथ एक कप करी लीव्स को ली हूँ। आप चाहिए तो करी लीव्स को ज़्यादा भी ले सकते हैं। कोकोनट ऑयल एंड करी पत्ते के साथ हमको चाहिए एक टीस्पून मेथी की दाना। करी पत्ता हेयर ऑयल प्रिपेयर करने के लिए एक टीस्पून हम आ, मेथी की दाना यूज़ करना चाहिए। ये इम्पोर्टेंट नहीं होता है, चाहिए तो आप यूज़ करें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब एक छोटा मिक्सी जार लेके उसमें करी पत्ते को ऐड करेंगे। मिक्सी जार ड्राई होना चाहिए, उसमें वाटर नहीं होना है एंड क्लीन भी होना चाहिए। हम ऑयल प्रिपेयर कर कर रहे हैं ना, उसलिए मिक्सी जार को अच्छे से क्लीन करके लेना है। अब इस मिक्सी जार में करी पत्ते डाल रही हूँ, साथ में एक टीस्पून मेथी के दाने को भी डाल के अच्छे से इसको पाउडर करना है। अच्छे से मतलब इसको ये देखिए वीडियो में दिख रहा है ना, इस तरीके से पाउडर करना चाहिए। अब इसको साइड में रख लेंगे। साइड में रखने के बाद इस ऑयल को प्रिपेयर करने के लिए मैं तो यहाँ आयरन कढ़ाई को इस्तेमाल कर रही हूँ। ऑयल को प्रिपेयर करने के लिए आयरन कढ़ाई ही चाहिए।
बहुत ज़्यादा अच्छा बेनिफिट्स मिलता है हमको इस आयरन कढ़ाई में ऑयल प्रिपेयर करने वजह से। कढ़ाई में कोकोनट ऑयल को डाल रही हूँ, साथ में हम पाउडर करके रख ले हैं ना करी लीव्स एंड मेथी की दाने के पाउडर, उसको डाल के अच्छे से मिक्स करना चाहिए। मिक्स करते समय हमको इसमें ड्राई स्पून इस्तेमाल करना है, वाटर नहीं होना चाहिए स्पून पर। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स हो चुका है। इस कढ़ाई को स्टोव पर रख के स्टोव ऑन कर लेना है। बाद में फ्लेम को लो लो पर रख के आठ से दस मिनट तक इसको बॉईल कर लेना है। एक दो मिनट छोड़ के इस तरीके से मिक्स करना चाहिए, नहीं तो ऑयल जल जाएगी, उसलिए हम इस तरीके से मिक्स करना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, टेन मिनट्स के बाद ऑयल का कलर कैसा चेंज हो चुका है। अब हमारा ऑयल रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। देखिए आपको करेक्ट बता रही हूँ, इस तरीके से होना चाहिए। कड़ी पत्ते हैं ना, वो क्रिस्पी होना है। उस तरीके से होने के बाद तुरंत ही स्टव ऑफ करके इसको अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब ऑयल अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसको एक क्लीन बाउल में फिल्टर कर लेंगे। ये देखिए, छन्नी रखकर इसको फिल्टर कर रही हूँ। ऑयल को कंप्लीट फिल्टर करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, ऑयल का कलर कैसा दिख रहा है। फिल्टर करने के बाद इसको एक ग्लास बॉटल में डालकर रख लीजिए। दो से तीन महीने तक इसको स्टोर करके आप यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी नहीं होगी। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से प्रिपेयर करने के बाद ऑयल को कैसा यूज़ करना है बताते ही हूँ। इस ऑयल को स्कैल्प पे अप्लाई करके दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज कर लीजिए। साथ में बालों पर भी अप्लाई करना चाहिए। अप्लाई करके एक घंटे ऐसे ही रखना चाहिए। एक घंटे होने के बाद माइल्ड शैम्पू यूज़ करके नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लीजिए। हफ्ते में दो से तीन बार इस ऑयल को यूज़ कर सकते हैं।
गारंटी आपको इस ऑयल यूज़ करने वजह से रिजल्ट मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आप भी इस kadi patta हेयर ऑयल को प्रिपेयर करके यूज़ करके देखिए, गारंटी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगी। बाल लंबे, घने और काले बनने के लिए इस ऑयल बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आप इस ऑयल को यूज़ करने के बाद रिजल्ट कमेंट करके बताइए। आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए फ्रेंड्स। Thank you.